Good morning students. This is class 4th, subject Environmental Science, Lecture 5, Chapter 2, The Northern Mountains. Quick Recall अपना आज कहा लेक्चर स्टार्ट करने से पहले हम अपने प्रीवियस लेक्चर को एक बार रिकॉल करेंगे कि हमने उसमें क्या-क्या पढ़ा था. Location of Northern Mountains Northern Mountains की Location क्या है? The Northern Mountains stretch along the northern border of India and called Himalayas. Northern Mountains दूर तक, नौर्थ में दूर तक बॉर्डर तक फैले हुए हैं और इन्हें हम Himalayas बोलते हैं. Extent of Northern Mountain Northern Mountain कहा तक फैले हैं? Starting from Jammu and Kashmir to Arunachal Pradesh ये जम्मो और कश्मीर से शुरू होकर Arunachal Pradesh तक फैले हुए हैं. Their East-West extent is about 2500 km and width is about 160 to 450 km ये लगभग 2500 km तक फैले हैं और इनकी चोड़ाई लगभग 160 से 450 km हैं. ये सभी चीजे हमने अपने पिछले लेक्चर में पड़ी थी. हिमालियास हैव थ्री पेरिलल रेंजिस. हिमालियास तीन पेरिलल रेंजिस में फैले हुए हैं. इसका मतलब ये है कि हिमालियास के लगभग तीन रेंज हैं जो एक साथ चलते हैं पर इनकी उचाई अलग-अलग है. पहली जो सबसे उचे पहाड हैं, जो सबसे उचे माउंटेंस हैं, उन्हें हम हिमादरी बोलते हैं, इनको हम अपर हिमालियास भी कहते हैं. दूसरे हैं, जो हिमादरी से थोड़े कम उचे हैं, वो है दा हिमाचल रेंज. इन्हें हम Middle Himalayas भी बोलते हैं और तीसरे है दशिवालिक जो इन दोनों से कम उचे हैं इन्हें हम Lower Himalayas भी बोलते हैं कल हमने हिमाद्री और हिमाचर रेंचिस की बारे में पढ़ा था Mount Everest The highest peak of Himadri is Mount Everest which is located in Nepal This is also the highest peak in the word Mount Everest हिमाद्री मतलब अपर हिमाल्यास की सबसे उची चोटी है यह Mount Everest नेपाल में है Mount Everest वर्ड में सबसे उची चोटी है Glaciers Glaciers क्या होते हैं Glaciers are rivers of ice and snow हमने कल देखा था कि Glaciers, ice and snow की बनी हुई नदिया होती हैं जो बड़े बड़े टुकड़े होते हैं बर्खे वो तैरते हैं और उनमें से ही नदिया निकलती हैं जैसे गंगा और यमुना The third range is Shivalik आप इस map में देख रहे होंगे कि कल हमने जो दो ranges पड़ी थी एक थी हिमादरी जो हिमाल्यास की सबसे उचे mountains थे उसके बाद जो हिमादरी से थोड़े कम उचे थे वो थे हिमाचल रिंच और तीसरे है दशिवालिक दशिवालिक which is also known as lower हिमाल्यास और outer हिमाल्यास शिवालिक वो हम lower हिमाल्यास या outer हिमाल्यास भी बोलते हैं इस आर द। त यूच हिमाल्यास वूच हम यूच थे थे बत्ते बत्त चर बत्त बत्ततों ट्पー adventure's and ku meters and width 10 to 15 km ये जो शिवालिक mountains हैं ये तीनों mountains में सबसे south की तरफ मतलब सबसे नीचे की तरफ है lowest range में आते हैं और इनकी height लगभग 900 meters से लेकर 1100 meters तक है और ये लगभग 10 to 15 km तक फैले हुए हैं the slope of these mountains are covered with thick forests which are home to variety of wild animals ये जो शिवालिक mountains हैं ये बहुत घने जंगलों से भरे हुए हैं जिन में अलग अलग वराइटी के animals रहते हैं हमने अपनी पिछली slides में देखा था कि अपर हिमाल्यास और मिदिल हिमाल्यास ये snow से covered रहते हैं पर शिवालिक mountains ये घने जंगलों से घिरे हुए हैं इस slides में आपको दिख रहा है कि ये जंगलों से घिरे हुए पहाट कितने सुन्दर लग रहे हैं जिनमें अलग अलग वराइटी के animals अपना घर बना कर रहते हैं the extensions of shoots of हिमाल्यास इस map में आपको जो green color का ट्रेंगल है वो दिख रहा है वो केटू पीक है कारकोरम range. The कारकोरम range lies to the northeast of Ladakh and the highest peak of this range is Ketu or Godwin-Austen. Its height is 8611 meter. It is also the second highest peak in हिमाल्यास. कारकोरम range यह नौर्थ इस्ट ओफ लगदाक लगदाक के नौर्थ इस्ट में है और इन रिंजिस की सबसे उची चोटी केटू या Godwin-Austen है जिसकी हाइट 8,611 meter है. आपको इस map में भी दिख रहा है कि Ketu नौर्थ इस्ट ओफ लगदाक में पड़ता है. सबसे यह जो चोटी है यह हिमाले की दूसरी सबसे उची पीक है. सबसे जो पहले नंबर पे सबसे उची पीक है वो हमने last slides में देखा था Mount Everest है जो नेपाल में है पर जो इंडिया में है वो Ketu या Godwin-Austen है. PURVANCHAL RANGE PURVANCHAL RANGE PURVANCHAL RANGEES ARE THE EASTERN EXTENTIONS OF THE HIMALAYAS. CONSISTS OF THE NGA, PATKI, LUSAHAI AND THE MISO HILLS IN NORTHEAST INDIA. पूर्वांचल रेंज ये हिमाले के इस्ट की तरफ extensions है इनको हम पूर्वांचल रेंजिस क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये eastmost part है country के बिल्कु लास्ट में जो eastmost मतलब बिल्कु लास्ट में east की तरफ जो mountains है वो है इसलिए इन्हें हम पुर्वांचल रेंज बोलते हैं इसमें आपको मैप में दिख भी रहा है नागा हिल्स, पात्की हिल्स, लुसाही और मीजो हिल्स ये सब पुर्वांचल रेंजिस के ही मौंटेंज हैं Importance of the Himalayas Himalayas की क्या importance है हमारी country के लिए The Himalayas make a natural boundary on the northern border Himalayas protect us from the neighboring countries इस मैप में आपको जो dotted area दिख रहा है वो पुरा Himalay रेंज है ये Himalayas हम्यारी country के लिए एक natural boundary है जो nature ने ही बनाई हुई है और ये Himalayas हमें अपनी neighboring country अपने पडोसी देशों से भी protect करता है The mountains also protect the rest of the country from the icy cold winds from Central Asia Himalayas की जो mountains है पहाड हैं वो Central Asia से आने वाली जो बहुत थंडी हवाई हैं उनको भी रोपता है और हमारे country को उन थंडी हवाऊं से बचाता है Many perennial rivers like the Ganga, Yamuna, Brahmaputra, Kosi, Gandak and Ghagra originate from glaciers of Himalayas हमने अपनी last slides में देखा था कि जो ये गंगा, Yamuna ये glacier से बनी हुई नदिया है जो हिमाले में हैं ये glaciers ऐसे ही भ्रहमपutra, Kosi, Gandak and Ghagra ये भी हिमाले के glacier से ही बनी हुई नदिया है जो आप इन मैपस में देख सकते हूँ The Himalayas also trap the monsoon rains from forcing them to shed their moisture within Indian subcontinent मतलब हिमाले जो monsoon rains जो करते हैं उनको अपनी country में करने के लिए force करता है अगर ये हिमाले के उचे-उचे mountains नहीं होते तो ये monsoon आगे निकल जाता लेकिन इन हिमाले की वज़े से ही हमारी country में ये rains, monsoon rains होती है इस picture में आपको देख भी रहा है कि कैसे monsoon की जो हवाई है वो आती है और हिमाले की वज़े से हमारी country में monsoon होता है The thick green forests are the home for the many kind of animals and birds There are many wildlife centuries in Himalayan forests हमने last slides में देखा था कि हिमालेन रेंजिस में बहुत से animals और birds रहते है उनी के लिए हिमालेन forest में बहुत सी wildlife centuries भी है जैसे आपको इस slide में दिख रहा है Jim Corbett National Park यहाँ पर अलग-अलग तरहे के animals और birds रहते है The mountains are also a rich store house of mineral resources Dams have been built across many rivers to produce electricity हिमाले के mountains है वो minerals के भी बहुत बड़े बड़े बंदार है वहाँ पर काफी minerals होते हैं और जो हिमालेन rivers है उनकी उपर dam बनाए गए हैं जिनसे electricity produce होती है इन pictures में आपको दिख रहा है कि यह dam है और इन dam से ही electricity generate होती है Life in the upper Himalayan range is very difficult due to cold climate Transportation is difficult and growth of crops on a large scale is not possible जो सबसे अपर हिमाले है जो हिमाले की सबसे उपर वाले mountains है वहाँ पर life बहुत difficult है क्योंकि वहाँ का weather या वहाँ का climate बहुत ज्यादा difficult है बहुत ज्यादा ठंडा रहता है और इसी वज़र से वहाँ transportation भी नहीं हो पाता ज्यादा और फसले crops जो है बहाँ पर बहुत ज्यादा large scale पर possible नहीं होती है बहाँ की जो life है वो बहुत difficult है So, this is all about this chapter We have studied about Himalayas The Himalayas mountains are the one of the most beautiful place in India to explore and it is a gift given by nature Himalayas mountains हमारी country के लिए नेचर के लिए एक gift में से एक है Now, some interesting facts The Himalayas are the youngest mountains and the Aravalis are the oldest hills Himalayas, जो mountain है, ये young mountains है क्योंकि ये अभी की मतलब ये नहीं की बिल्कुल आजकल में बने है Means ये new बने हुए mountains है और Aravali hills जो है, वो वर्ड की सबसे पुरानी hills में से एक है Next, the Himalayas are still growing like you Every year, increasing their height Himalayas अभी भी growing है जैसे आप अभी धीरे धीरे बढ़ रहे हो Himalayas mountains भी अभी हर साल थोड़ी थोड़ी अपने height बढ़ाते है Next, Tensing Norge of Nepal and Sir Adam Hillary of New Zealand were the first person to scale Mount Everest in 1953 Tensing Norge जो Nepal के हैं और Sir Hillary जो New Zealand के हैं इनों ने, दोनों ने 1953 में Mount Everest पे सबसे पहले चढ़ाई की थी So, ये हमने पूरा हिमाले के बारे में इस चैप्टर में पढ़ा कर हम एक बार ये चैप्टर पूरा दुबारा से revise करेंगे तब तक हम अभी अपना homework और कल का जो solution है Today's homework Answer the following questions Question 1 Mention three ways in the Himalayas are important to the people of India Indian peoples के लिए Himalay कैसे important है? आपको कोई तीन बाते हिमाले की importance की बारे में लिखनी है Question number two Name two offshoot ranges of the Himalayas Himalayas की दो offshoot ranges के नाम लिखने है ये दो negations के आंसर आपको ये जो वीडियो है इसमें मिल जाएंगे Now, next is homework solution कल का जो आपका homework था, question के आंसर और फिलफ्स देने थे यहां पर मैं आपको आंसर बता रहे हूं Question one, name the three parallel ranges of the Himalayas Answer, the Himalayas have three parallel ranges First, the Himadri, Upper Himalayas Second, the Himachal Range, Middle Himalayas Third, the Shivalik, Lower Himalayas Question number two, name three hill stations One each in Himachal Pradesh, Uttarakhand and West Bengal Answer is Shimla in Himachal Pradesh, Nenitar in Uttarakhand and Darjeeling in West Bengal Now, next is fill in the blanks First, the Upper Himalayas are also called Dash Answer is the Himadri The Upper Himalayas are also called the Himadri Second, the Dash is Youngfold Mountains Answer is Himalaya The Himalaya is Youngfold Mountains Third, Dash is a hill station located in the state of Uttarakhand Answer is Nenitar Nenitar is a hill station located in the state of Uttarakhand Fourth, Mount Everest, the highest peak of the Himalayas lies in the Dash Answer is Nepal Mount Everest, the highest peak of the Himalayas lies in the Nepal This is all about for today Happy learning and be safe